Hello friends, I welcome you all in this video. तो हम लोग जो बुक है trading in the zone है ना, बाय Mark Douglas, इस बुक का रिव्यू कर रहे हैं। रिव्यू इन द सेंस हम समरी कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने ऑलरेडी तीन chapters, first second and third chapters के रिव्यू कर रखे हैं। तो आज हम फोर्थ चैप्टर का समरी बताने वाला हूँ मैं आप लोगों को। तो इस फोर्थ चैप्टर का नाम है consistency a state of mind, ठीक है। तो इसमें Mark Douglas जी ये बताते हैं कि वो चीज़ जो एक सक्सेसफुल traders होते हैं और जो बेस्ट traders होते हैं इस दुनिया में, उनको सेपरेट करती है बाकी एक नॉर्मल ट्रेडर से। वो उसका कारण वो बताते हैं ये कि आ, मैं लाइन पढ़ के सुना रहा हूँ आपको। What separates the best traders from everyone else is not what they do और when they do it, but rather how they think about what they do and how they are thinking when they do it. तो ये बोलते हैं कि वो क्या करते हैं या फिर कैसे करते हैं, ये उनको सेपरेट नहीं करती है, बल्कि वो जब कुछ कर रहे हैं तो उस वक्त कैसे सोच रहे होते हैं या फिर जब वो कुछ करने वाले होते हैं तो उसको कैसे सोचते हैं, ये वो चीज़ है। तो एक्चुअली वो क्या करते हैं वो नहीं, उनका जो थिंकिंग प्रोसेस होता है वो उनको सेपरेट करता है बाकी नॉर्मल traders से। तो इसमें डगलस जी ये बता रहे हैं कि एक है ना, ये बिलीव करना कि मार्केट से पैसे कमाना काफ़ी ईजी है, ये काफ़ी आसान है, हर कोई बिलीव कर सकता है। क्यों? क्योंकि वो ये बता रहे हैं कि आप अपना कोई सा भी एक एक्सपीरियंस को रिकॉल करिए कि जब आपने मार्केट से प्रॉफिट कमाया रहा होगा तो वो जो भी आपने प्रॉफिट कमाया था वो काफ़ी ईजिली आपको मिला रहा होगा। तो जब भी आपने इतने आसानी से प्रॉफिट कमाया था मार्केट में, तो वो कहीं ना कहीं आपको मेंटल, आपको दिमाग में ये चीज़ बताती है कि इतने आसानी से तो पैसा मिल गया, इसका मतलब मार्केट से पैसा बनाना काफ़ी ईजी है। तो इस वजह से बहुत सारे लोग मार्केट में अट्रैक्ट हो जाते हैं, लेकिन आते हैं कि मार्केट से पैसा बनाना इतना ज़्यादा ईजी नहीं है, ठीक है। तो इस चैप्टर में तीन सब पार्ट्स हैं। तो जो फर्स्ट सब पार्ट है उसका नाम है थिंकिंग अबाउट Trading. तो इस सब पार्ट में थिंकिंग अबाउट Trading में डगलस जी ये बता रहे हैं कि है ना, Trading जो है, आयरनी यही है Trading की कि Trading बहुत ईजी हो सकता है, एक्सपीरियंस करना Trading को काफ़ी एक्साइटमेंट हो सकता है, काफ़ी फ़न से भरा हुआ हो सकता है। आप आप इमेजिन करिए, इमेजिन नहीं, आप अपना रिकॉल करिए प्रीवियस एक्सपीरियंस जब आपने Trading से आ, कुछ पैसे कमाए रहे होंगे, लॉसेस वाले की बात नहीं कर रहा हूँ, जब आपने सच में प्रॉफिट कुछ लिया रहा होगा तो आपको कितना मज़ा आ रहा होगा उस टाइम पर। तो वही ये बता रहे चाह रहे हैं कि Trading की यही खास बात है कि ये काफ़ी एक्साइटमेंट हो सकता है, फ़न से भरा हुआ हो सकता है, ठीक है। और ये जो Consistency है, ये जो state of mind है ना, ये state of mind है। उसी प्रकार से जैसे एक फ़न होना, एक्साइटमेंट होना, ये state of mind है, उसी प्रकार से Consistency, हम मार्केट में कंसिस्टेंटली प्रॉफिटेबल हों, ये भी एक हमारा state of mind है, ऐसा डगलस जी का कहना है।
डगलस जी ये बता रहे हैं कि अगर आप खुद को खुश करने के लिए बाहरी, है ना, जो आ, बाहर के वातावरण है, आउट आउटसाइड इन्वायरमेंट से आपका अफेक्ट होते हैं और उसके कारण आपका हैप्पीनेस में बहुत बड़ा कारण है, तो बोलेंगे आप लॉन्ग टर्म के लिए आप कंसिस्टेंटली हैप्पी नहीं रह पाएंगे। अगर आपको हैप्पी रहना है तो आपको इंटरनल फैक्टर्स, आपके खुद के अंदर जो सेल्फ बिलीफ है, एटीट्यूड है, उसको इतना स्ट्रांग बनाना पड़ेगा। उसके वजह से आप अगर हैप्पी हो रहे हैं तो आप लॉन्ग टर्म पे कंसिस्टेंटली हैप्पी रहेंगे, ये इनका कहना है। डगलस जी ये बता रहे हैं कि जो आपके बेस्ट ट्रेड्स होंगे, है ना, वो काफ़ी एफर्टलेस और काफ़ी ईजी होने वाले हैं। आप उन ट्रेड्स में स्ट्रगल नहीं करते नज़र आएंगे, आप मार्केट से स्ट्रगल नहीं करेंगे। और जब आप मार्केट से स्ट्रगल कर रहे हैं तो आप समझ लीजिए लीजिए कि वो अच्छे ट्रेड्स नहीं हैं, वो आपके बेस्ट ट्रेड्स नहीं हैं। डगलस जी का ये कहना है कि जब आप मार्केट से कुछ जो आप चाहते हैं वो चीज़ लेने की कोशिश करते हैं तो आपको स्ट्रगल करना पड़ता है और इस स्ट्रगल में आपको आसानी नहीं मिलने वाली है, आपको ईजी नहीं होगा ये जो स्ट्रगल होगा वो मार्केट से आपको स्ट्रगल नहीं करना है, ये उनका कहना है। वो कहते हैं मार्केट, डगलस जी ये कहते हैं कि मार्केट जो है वो कई सारे अपॉर्चुनिटीज़ आपको खुद प्रोवाइड करेगी, है ना। वो जो आपको प्रॉफिट लेने की अपॉर्चुनिटीज़ है या अपॉर्चुनिटी फ्लो कह रहे हैं, वो अपॉर्चुनिटी फ्लो मार्केट अपने आप आपको प्रोवाइड करेगी। आपको बस राइट अपॉर्चुनिटीज़ में राइट मोमेंट पे उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने के लिए प्रेजेंट रहना है, ये इनका कहना है। आपको किसी भी मोमेंट को स्ट्रगल करके उसको जो आप चाहते हैं वो लेने की कोशिश नहीं करना है, बल्कि आपको वेट करना है परफेक्ट मोमेंट के लिए जब मार्केट आपको खुद से अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगी और आपको उस मोमेंट पे मार्केट में सेट करना है। डगलस जी ये बताते हैं कि जब आप मार्केट से कुछ चीज़ चाह रहे हैं, ठीक है, और उस चाहत में जो चीज़ आप चाहते हैं उसको लेने की कोशिश करते हैं और उसमें स्ट्रगल करते हैं और अगर आपको वो चीज़ नहीं मिल पाती है तो आपको पेन होता है, ठीक है, पेन होता है, पेन इन द सेंस आपको लॉसेज होते हैं, ठीक है। और अगर आप इस लॉसेस को अवॉइड करना चाहते हैं, इन द सेंस आप एक्सेप्ट नहीं करते हैं अपनी हार को और अवॉइड करना चाहते हैं इस लॉस को, तो आपको और ज़्यादा डर हो जाता है, आपको बहुत ज़्यादा दुख मिलने वाला है। और ये जो दर्द मिल रहा है ना, और ये जो दर्द इन द सेंस कि आपको चाह रहे थे वो चीज़ को मिला नहीं, तो आपको एक पेन मिलने वाला है। और ये जो पेन है, ये पेन के कारण आपको एक फियर जनरेट होने वाला है, ठीक है, नेक्स्ट टाइम के लिए। और ये जो फियर ही होता है वही 95% आपका जो ट्रेडिंग एरर्स होते हैं ना, उसके कारण यही फियर ही होता है। तो डगलस जी कहते हैं अगर आपको सक्सेसफुल एवं प्रॉफिटेबल traders की तरह सोचना है तो ये जो फियर है और ये जो पेन है, इस वाले एटीट्यूड्स को आपको अपने मेंटल इन्वायरमेंट से हटाना पड़ेगा। अब आप बोलेंगे कि ये कहते हैं, तो आप लोग ये पूछेंगे कि how can I think about trading in such a way that I am no longer afraid. ये कह रहे हैं कि अब मैं ये कैसे सोचूं, किस प्रकार से मैं ऐसे सोचूं कि मैं डरूँ ना मार्केट से। तो ये कहते हैं कि आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा रिस्क को। ये बोल रहे हैं कि you have to learn to accept the risk. तो इसी प्रकार से हम सेकंड सब पार्ट में इस चैप्टर का आते हैं जिसका नाम है रियली अंडरस्टैंडिंग द रिस्क.
तो रियली अंडरस्टैंडिंग द रिस्क, इसमें ये कह रहे हैं डगलस जी, है ना, एक्सेप्टिंग द रिस्क का मतलब होता है कि आप कोई ट्रेड ले रहे हैं, उससे जो भी रिजल्ट आए, कुछ भी कंसिक्वेंसेस आए, चाहे वो आपके फेवर में आए या फिर आपके अगेंस्ट आए, आपको उनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, है ना। Really understanding the risk, risk accept करने का मतलब यही होता है कि कुछ भी आउटकम आए, कुछ भी कॉन्सिक्वेंसेस आए, आपको without any kind of fear, without any kind of pain आपको उसको एक्सेप्ट करना है। अगर आप उसको एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है, आप अगर आप दोनों कॉन्सिक्वेंसेस को एक्सेप्ट कर रहे हैं तो आप मार्केट से फाइट नहीं करेंगे। आप जो चाह रहे हैं वो चीज़ मार्केट से लेने के लिए फाइट नहीं करेंगे, बल्कि आप एक्सेप्ट करके हट जाएंगे। लेकिन अगर आप फाइट करने लगे तो आपको पेन होने वाला है, और इसी मेंटल स्टेट को हमको अपने, अ, मेंटल इन्वायरमेंट से हटाना है। तो यही होता है रियली अंडरस्टैंडिंग द रिस्क का मतलब। फिर से यहाँ पर सेम चीज़ बोल रहे हैं डगलस जी कि मार्केट आपको अपॉर्चुनिटीज़ फ्लो प्रोवाइड करेगी, है ना, कई बार प्रोवाइड करेगी, बस आपको खुद से स्ट्रगल नहीं करना है, बल्कि जब वो अपॉर्चुनिटीज़ आपको प्रोवाइड करती है हमको उस राइट मोमेंट पे प्रेजेंट रहना है उस अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करने के लिए। वो ये कहते हैं कि जिस दिन आप ये चीज़ सीख जाएंगे कि learn, learn to accept the risk, है ना, अगर आप जिस दिन रिस्क को एक्सेप्ट करना सीख जाएंगे उस दिन आपकी जो ट्रेडिंग की सारी समस्याएं हैं ना, कि जो फियर है, जो पेन है, वो उस प्रकार की समस्याएं से आपको काफ़ी आसानी मिल जाएगी, आप उन सबसे छुटकारा मिल जाएगा जिस दिन आप ये एक्सेप्ट करना सीख जाएंगे कि हमको रिस्क को एक्सेप्ट करना कैसे है। तो डगलस जी का यही कहना है कि बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जो जब ट्रेडिंग में आते हैं तो वो इस बा-, बात का ख्याल रखते हैं और इतने रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि जो भी कॉन्सिक्वेंस होने वाला है उसकी वो रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लें, चाहे वो अच्छा हो या फिर बुरा कॉन्सिक्वेंस हो। और जो ट्रेडर इस प्रकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है वही वो जो सक्सेसफुल ट्रेडर्स का माइंडसेट होता है उस प्रकार के माइंडसेट को एक्वायर कर पाता है। तो इसके बाद जो थर्ड पार्ट है इस चैप्टर का वो है अलाइनिंग योर मेंटल इन्वायरमेंट। तो इसमें डगलस जी ये बता रहे हैं कि आपको अगर सक्सेसफुल traders की तरह सोचना है तो आपको अपने मेंटल इन्वायरमेंट को उनकी तरह अलाइन करना पड़ेगा। आपको एक ऐसे केयर फ्री, केयरलेस या फिर फियरलेस state of mind में जाना पड़ेगा जिस प्रकार से एक सक्सेसफुल ट्रेडर होता है। तो इसमें एग्जांपल देते हुए ये बताते हैं कि जिस प्रकार से सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है, सॉफ्टवेयर का कोई सा कोड है मान लीजिए, तो जो कोड अगर हज़ारों लाइन का कोड है उसको आप रन कर रहे हैं और वो एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है, तो उसको जब आप सॉल्व करते हैं, एरर फाइंड आउट करते हैं, तो पता चलता है कि वो एरर बहुत ही छोटा हो सकता है। हो सकता है कि सिर्फ एक लेटर मिसप्लेस हो गया हो या फिर एक लेटर एक्स्ट्रा हो गया हो। तो आपका जो प्रॉब्लम है वो बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि उस एरर को ढूंढना है ना, उस जो मिसप्लेस लेटर है उसको ढूंढना बड़ा प्रॉब्लम है। उसी प्रकार से वो एक ट्रेडिंग माइंडसेट को बताना चाह रहे हैं कि आपका जो एक माइंडसेट है, है ना, कि जिसमें आपको एक्सेप्ट करना है रिस्क को, तो लोगों को ये जो प्रॉब्लम, प्रॉब्लम बहुत बड़ी नहीं है, ठीक है, बस प्रॉ-, दिक्कत ये है कि लोगों को प्रॉब्लम के बारे में पता नहीं है। जिस प्रकार से एक सॉफ्टवेयर कोड है, है ना, और उसमें जो मिसप्लेस्ड लेटर है, उसी प्रकार से जो हमारा ये एक्सेप्ट करना रिस्क को, है ना, हमारे जो मेंटल इन्वायरमेंट को अलाइन करना, वो उस लेटर की तरह है। बस हमको इस बात को समझना है कि ट्रेडिंग में सक्सेसफुल होने के लिए, सक्सेसफुल traders की कैटेगरी में जाने के लिए हमको वो जो मिसप्लेस्ड लेटर है, इन द सेंस जो हमारा मिसप्लेस्ड मेंटल इन्वायरमेंट है, उसको सही जगह पर लाने की ज़रूरत है। अगर हम इस चीज़ को समझ जाते हैं तो फिर हम ट्रेड सक्सेसफुल traders वाले माइंडसेट एक्वायर कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट एग्जांपल, अच्छा सा एग्जांपल दे रहे हैं Mark Douglas जी, और ये बताते हैं कि वो अपने कॉलेज टाइम पे कोई सा एक फेवरेट मूवी था उनका, कूल हैंड ल्यूक, है ना, स्टारिंग था Paul Newman, cool hand Luke. तो एक कोई सा मूवी था जिसका वो एग्जांपल देते हुए रिलेट करके बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो ल्यूक था, ठीक है, ये एक चेन गैंग का मेंबर था जो कि चेन स्नैचिंग करता था। तो ये ऑलरेडी चेन स्नैच करके दो बार पकड़ा चुका था, और जब इसको गार्ड्स और वार्डन पकड़ लिए थे तो ये दो बार ऑलरेडी स्केप स्केप कर चुका था उस कॉलेज से, ठीक है। तो इस बार गार्डन और वार्डन ने डिसाइड किया, है ना, वार्डन और गार्ड्स ने, कि अगर इस बार ल्यूक आता है और हम उसको चेन स्नैच करते हुए पकड़ते हैं तो इस बार छोड़ेंगे नहीं। तो थर्ड टाइम फिर से वो स्नैच करता है और इस बार भी पकड़ा जाता है। तो इस बार जो गार्ड होता है वो बोलता है, ल्यूक अगर तुम एक कदम भी आगे बढ़ाओगे तो मैं इस बार तुमको शूट कर दूंगा, ठीक है। ल्यूक हाँ हाँ बोलता है, लेकिन वो स्केप करने का ट्राई करता है, और जैसे ही वो ट्राई करता है स्केप करने का, इसको शूट कर दिया जाता है। तो इसमें रिलेट करके ये बताना चाह रहे हैं Mark Douglas जी ल्यूक के एग्जाम्पल से कि जिस प्रकार से ल्यूक को जब सरेंडर करने को बोला गया था तो वो सरेंडर करने के बजाय वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा था और भागने की कोशिश किया, वो स्केप करने की कोशिश किया, जिसकी वजह से ही वॉज किल्ड। सिमिलरली आप किसी ट्रेड में हैं, आप एक ट्रेडर हैं, है ना, और जब आप मार्केट आपको सरेंडर करने के लिए बोले तो आपको उस टाइम सरेंडर कर देना चाहिए। अगर आप सरेंडर करने के बजाय स्केप करने की कोशिश करते हैं तो you will be killed financially and emotionally. तो कहने का मतलब यही है कि अगर आप एक ट्रेडर हैं और मार्केट अगर आपको आपके डायरेक्शन में ट्रेड नहीं जा रही है और अगर आपको उस टाइम पर एक्सेप्ट करना है, आपको रिस्क को एक्सेप्ट करते हुए सरेंडर कर देना है, अगर आप सरेंडर करेंगे तो आप किल्ड नहीं होंगे। लेकिन अगर आप सरेंडर नहीं करते हैं और स्केप करने की कोशिश करेंगे उस रिस्क से, है ना, उस लॉस से, तो आप फाइनेंशियली और इमोशनली काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो जाएंगे। तो फाइनल कंक्लूडिंग वर्ड्स ये कहता है इस चैप्टर का Mark Douglas ये कहते हैं कि, मैं सेंटेंस पढ़ के बता रहा हूँ, there are easier infinitely infinitely more satisfying ways of getting what you want from the market, but first you have to be willing to get your mind right. वो ये बोल रहे हैं कि मार्केट में बहुत सारे ईजी, सेटिस्फाइंग एवं आसान रास्ते हैं जो आप चाहते हैं वो चीज़ लेने के लिए, लेकिन सबसे पहले आपके अपने जो ये माइंड है उसको सही करना पड़ेगा, आपको अपने मेंटल इन्वायरमेंट को अलाइन करना पड़ेगा, आपको एक Consistency जो एक state of Mind है उसको एक्वायर करना पड़ेगा। वो कैसे आएगा? जब आप रिस्क को एक्सेप्ट करना सीख जाएंगे, जब आप मार्केट से स्केप नहीं करेंगे उसको और एक्सेप्ट करेंगे। तो इस प्रकार से chapter 4 एंड होता है। गाइस मैंने ट्राई किया है कि जो मुझे समझ आया इस चैप्टर में उस समरी को आप लोगों को भी समझाने की कोशिश करूं। अगर आप लोगों को ये समरी अच्छी लगी हुई इस चैप्टर की, consistency a state of Mind की, तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स के साथ। जो भी इस प्रकार की trading in the zone जो psychology है, विनर विनिंग एटीट्यूड जो अगर ला के लाना चाहता है, है ना, अपने माइंडसेट में, तो ऐसे फ्रेंड्स के साथ प्लीज़ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इसी प्रकार के और भी अच्छे videos और जो बुक्स की समरीज होंगी चैप्टर वाइज वो मैं लाता रहूँगा। Till then thank you so much, bye bye.